हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Anil Arora, Department of Botany, Dungar College Bikaner से। आज हम इस वीडियो में डेजर्ट्स अर्थात मरुस्थल या रेगिस्तानों के बारे में बात करेंगे, उनका origin, उनकी उत्पत्ति कैसे होती है, एंड Biomes और उनके Biomes के बारे में, डेजर्ट Biomes कौन-कौन से हैं और उनके उदाहरण क्या हैं, उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं डेजर्ट origin, मरुस्थल या डेजर्ट कैसे बनते हैं, सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं। A desert forms when there was there has been a shortage of rain for a long time. सबसे पहली बात कि डेजर्ट तब बनते हैं जब लंबे समय तक बरसात की कमी होती है, जब लंबे समय तक वर्षण नहीं होता तो उन स्थानों पर डेजर्ट, मरुस्थल या रेगिस्तान विकसित हो जाते हैं। It may have different geological conformations mainly due to the effect of the wind, wind erosion. इसके अलावा हवाएँ और हवाओं से होने वाले जो अपरदन हैं, विंड इरोजन जो होते हैं, वो भी इसमें सहायता करते हैं। There are sand deserts called erg. जो सैंड डेजर्ट्स होते हैं, जो बालू मरुस्थल होते हैं, उन्हें हम अर्ग कहते हैं। रॉक डेजर्ट्स जो होते हैं, जो चट्टानी मरुस्थल होते हैं, उन्हें हमाडा कहा जाता है। एंड पेबल डेजर्ट्स, उन्हें हम सैरिर कहते हैं। पेबल जो यहाँ कंकड़ पत्थर होते हैं, ग्रेवल ज़्यादा होता है, उन्हें हम सैरिर कहते हैं। The history of the desert can be studied through palaeontology. हम जीवाश्म विज्ञान के द्वारा या जीवाश्म विज्ञान की सहायता से हम डेजर्ट्स या मरुस्थलों की हिस्ट्री अर्थात इतिहास के बारे में जान सकते हैं। ड्यूरिंग the Pleistocene, लगभग 1 million year ago, where there are deserts now, rainy periods followed each other during the glaciation, while dry periods followed each other in warmer times. अगर हम देखें तो प्लेइस्टोसिन जो युग था, जो काल था, उस समय पर जहां अब डेजर्ट बने हुए हैं, वहां जब अत्यधिक ठंड थी, ग्लेशिएशन का टाइम था, बर्फ जमी हुई थी, तब रेनी पीरियड्स अर्थात बरसात का जो काल था, बरसात का जो समय था, वो एक रिपीट होता था। लेकिन जैसे जैसे अर्थ वार्म होनी शुरू हुई और वार्मर टाइम शुरू हुआ, तो उस समय पर ड्राई पीरियड्स एक के बाद एक आने शुरू हो गए, अर्थात एक ड्राई पीरियड फिर वो followed by the another dry period, और ये एक के बाद एक आने लग गए, तो उन स्थानों पर वर्षण कम हो गया, ड्राई पीरियड ज़्यादा रहने लग गया, तो उन स्थानों पर डेजर्ट्स डेवलप हो गए। This is proven by This is proven by stratigraphical sequence of the land and variations of the level of the waters of some lakes that still exist today. हम इसको अर्थ का स्ट्रेटिग्राफिकल अर्थात स्तरीय अध्ययन भी कर सकते हैं। अर्थात अर्थ के अगर हम डिफरेंट स्तर नीचे की तरफ जाते हुए अगर हम देखते हैं, उनका अध्ययन अगर हम करते हैं, अर्थ के नीचे की तरफ जो स्तर बने हुए हैं अगर हम उनका अध्ययन करें तो हमें यहाँ पर उसका उदाहरण मिल जाते हैं। जैसे for instance Lake Chad in Sahara Desert used to be much larger and 120 meter deeper than it is today. देखिए, जब पुराना समय था उस समय पर सहारा डेजर्ट में जो एक झील थी कैड के नाम से जिसे जाना जाता है, वो बहुत बड़ी थी और लगभग 120 मीटर गहरी थी, लेकिन अब इसकी जो गहराई है वो भी कम हो गई है और इसका जो हम कह सकते हैं कि जो इसका जो फैलाव है वो भी बहुत कम हो गया है, ये शॉर्ट और कम गहरी हो गई है। तो इसका अर्थ है कि जब डेजर्ट्स डेवलप होते हैं तो विभिन्न प्रकार के एनवायरमेंटल पर्यावरणीय जो चेंजेस होते हैं उनके द्वारा वर्षण का कम हो जाना, हवाओं का, शुष्क हवाओं का तेज चलना, तापमान का बढ़ जाना, ये सब चीज़ें जो हैं वो डेजर्ट origin में, मरुस्थलों की उत्पत्ति में सहायता करती हैं। ये तो हुई बात अपने जो अब की थी बरसात के कारण से जो डेवलप हो जाते हैं। इसके अलावा in more recent times at the end of the last glaciation the climate of some areas which were constantly submitted to high pressure determined the spreading of the deserts. मरुस्थलों के विकास में ग्लेशिएशन पीरियड के समाप्त होने के पश्चात कुछ हाई प्रेशर जोन बन गए। इन हाई प्रेशर जोन्स के कारण से भी मरुस्थलों का विस्तारीकरण हुआ। मरुस्थल जिन स्थानों पर थे उन स्थानों से आगे की ओर बढ़ते गए। इन अदर इंस्टांस, एक और उदाहरण में जैसे हम Patagonian medium desert in the Andes, Andes के पेंटागोनियन मीडियम डेजर्ट की अगर हम बात करते हैं, it was the presence of mountain ridges that acted as the barrier against the wet currents coming from the oceans and that determined the condition that favored the development of the desert. अर्थात अगर हम इस स्पेसिफिकली इसकी बात करें या अपने राजस्थान में हम हमारे नॉर्थ वेस्टर्न रीजन के अंदर जो थार डेजर्ट है अगर हम उसकी बात करते हैं तो ये डेजर्ट जो हैं ये माउंटेन्स के कारण से या अपने अरावली हिल्स के कारण से राजस्थान में विकसित होते हैं। कारण ये होता है कि महासागरों की तरफ से चलने वाली जो बादल हैं या ठंडी हवाएं जो होती हैं जो बरसात लाने में सहायक होती हैं वो इन माउंटेन्स के कारण एक तरफ रुक जाती हैं और दूसरी तरफ क्लाउड्स जो बादल जो हैं वो वर्षा वाले बादल उस तरफ पहुंच नहीं पाते, तो वहाँ पर डेजर्ट डेवलप हो जाते हैं। Clouds are actually stopped by mountains, यानी माउंटेन्स जो हैं, जो पहाड़ हैं, वो क्लाउड्स को रोक देते हैं और उनके दूसरी तरफ बरसात नहीं होती या बहुत कम बरसात होती है, तो वहाँ पर डेजर्ट डेवलप हो जाते हैं। The cold oceanic currents have also originated some dry areas. They generate cool and constant winds carrying little humidity which can at most condense into fog without causing any real rain. Uh, जो कई बार महासागरों से आने वाली जो हवाएं होती हैं वो भी रेगिस्तान बना देती है, वो भी शुष्क स्थलों को विकसित कर देती है। वो जो ऐसी हवाएं आती हैं वो अत्यधिक ठंडी होती हैं और निरंतर महासागरों से स्थलों की ओर चलती रहती हैं। इन हवाओं, ठंडी हवाओं के चलने के कारण से वहाँ ह्यूमिडिटी जो है वो कम हो जाती है या वो फोग के रूप में परिवर्तित हो जाती है। वो एक तरह से हम कह सकते हैं कंडेंस हो जाता है वहाँ पर जल, और वास्तविक वर्षा वहाँ पर नहीं होती, तो उन स्थानों पर भी डेजर्ट जो हैं, मरुस्थल जो हैं, वो विकसित हो जाते हैं। अगर इसका हम उदाहरण देखें, the coastal desert of Peru and northern Chile washed by the cold Antarctic current of the Hudson and the Namib desert washed by Antarctic current of the Benguela, Benguela. ये ऐसे डेजर्ट हैं जो महासागरों से चलने वाली ठंडी हवाओं के कारण से विकसित हुए हैं। तो ये इन्हें हम कोस्टल डेजर्ट्स भी कह सकते हैं, समुद्री किनारों पर विकसित होने वाले जो मरुस्थल होते हैं वो कह सकते हैं। In addition, winds are responsible for the ongoing reshaping the landscape. इनके साथ साथ जो हवाएं होती हैं वो भी जो हमारे टेरेस्ट्रियल रीजन है, जो हमारे स्थलीय क्षेत्र हैं, उनमें परिवर्तन करती रहती हैं। वो एक्चुअल में जो ये हवाएं जिन स्थानों पर वनस्पति नहीं होती वहाँ पर खुले मैदानों में अपना प्रभाव अधिक दिखाती हैं। In addition, their erosive effect is enhanced by the sand acting as an abrasive agent. इन हवाओं में जो ये विंड्स जो होती हैं ये अपरदन की क्रिया को करती हैं, ये इरोजन की क्रिया को करती हैं और वहाँ उपस्थित बालू जो होती है वो अपघर्षक के रूप में काम करती है और इनके जो विंड इरोजन जो है उसके काम को आसान कर देती है। अर्थात आसानी से हवाएं उस बालू रेत को एक जगह से दूसरी जगह पर स्थानांतरित कर देती हैं। The most spectacular result of the acting of the winds are eroded and polished rocks in the most bizarre shapes. ये जो हवाएं हैं जो लगातार निरंतर एक ही दिशा के अंदर चलती रहती हैं, ये चट्टानों के रूप में भी, चट्टानों में भी परिवर्तन कर देती हैं, उन्हें विभिन्न आकृतियों में परिवर्तित कर देती हैं।
Dunes are also generated by the wind and that builds and moves these sandy mountains around the droughts, lift the grains and settle them down again when friction increases. जो हवाएं हैं वो शुष्क स्थानों पर सैंड ड्यून्स बनाने का काम भी करती हैं, अर्थात वो धोरों को भी बना देती हैं। इन धोरों को बनाना, फिर तेज हवाओं के चलने से धोरों का अपने स्थान से मूव कर जाना और फिर आगे किसी और स्थान पर विकसित हो जाना, यह तेज हवाओं या विंड्स के प्रभाव से ही होता है। The shape of the dunes mostly depends on the direction and variability of the wind. जो ऐसे ड्यून्स हैं, जो ऐसे धोरे हैं मरुस्थलों के अंदर, जो हमें रेगिस्तानों के अंदर ये धोरे मिलते हैं, ये सैंड ड्यून्स जो हमें मिलते हैं, उनकी आकृति भी हवाओं पर निर्भर करती है कि हवाएं किस डायरेक्शन के अंदर चलती हैं और उनके अंदर कितनी वेरिएबिलिटी होती है, कितनी विभिन्नताएं उनके अंदर पाई जाती हैं। और तो विभिन्न प्रकार के सैंड ड्यून्स हमें देखने, पैराबोलिक हो सकते हैं, डोम शेप हो सकते हैं, बोट शेप हो सकते हैं, सीधे हो सकते हैं, स्ट्रेट हो सकते हैं और या स्टार शेप भी जो सैंड ड्यून्स हैं वो देखने में आते हैं। तो डेजर्ट के ओरिजिन की हमने बात कर ली। डेजर्ट ओरिजिन जो होता है वास्तव में कम बरसात के होने से, विंड या हवाओं के प्रभाव से, या कोस्टल एरियाज की से चलने वाली, कोस्टल एरियाज में महासागरों से चलने वाली ठंडी हवाओं के कारण से विकसित होते हैं। अब हम बात करेंगे डेजर्ट Biomes की। डेजर्ट Biomes या मरुस्थलीय बायोम जो हैं वो पृथ्वी के वन फिफ्थ सरफेस एरिया को कवर करते हैं। This, this biome has a layer of soil that can either be sandy, gravelly or stony depending on the type of the desert. प्रत्येक बायोम के अंदर जो सॉइल होती है, जो मृदा होती है, वो किस प्रकार का डेजर्ट है उस पर निर्भर करती है। यह सॉइल या मृदा बालुई हो सकती है, सैंडी हो सकती है, ग्रेवल हो सकती है या स्टोनी हो सकती है। तो विभिन्न प्रकार की मृदा हमें उस क्षेत्र के अंदर देखने को मिलती है, उस बायोम के अंदर देखने को मिलती है। मरुस्थलों में हम देखते हैं कि मोस्टली जो होता है 50 सेंटीमीटर या 20 इंच से कम बरसात एक साल के अंदर होती है और वहाँ पर जो जीव रहते हैं वो डेजर्टिक कंडीशन, मरुस्थलीय अवस्थाओं में रहने के लिए या ड्राई क्लाइमेट में रहने के लिए खुद को अडेप्ट कर लेते हैं, खुद को अनुकूलित कर लेते हैं। प्लांट जो होते हैं वो आ, पानी को संचित करके रख सकते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण होता है कैक्टस प्लांट, जो वाटर को स्टोरेज करके रखता है और उसमें जो पत्तियां होती हैं वो कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं और ये जो कांटे होते हैं ये इन्हें पशुओं या दूसरे जो जानवर हैं उनको खाने से रोकते हैं, जिससे उसके अंदर कंजर्व वाटर जो होता है वो सुरक्षित रहता है। और अगर हम एनिमल्स का उदाहरण लेते हैं तो ब्लैक टेल्ड जैक रैबिट जो होता है उसके कान बहुत लंबे होते हैं, तो वो लंबे कानों की सहायता से बॉडी की एक्स्ट्रा जो हीट होती है उसको बाहर निकालता रहता है। अगर हम डेजर्ट Biomes की टाइप्स की बात करते हैं तो चार प्रकार के डेजर्ट Biomes हमें मिलते हैं। Hot and dry deserts, semi arid deserts, coastal deserts, cold deserts. ये डेजर्ट कैसे हैं और इनके क्या उदाहरण हैं, अब हम उनको एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले in hot and dry deserts, also known as arid deserts, the temperatures are warm and dry year around. जो हॉट और ड्राई डेजर्ट्स होते हैं या जो हॉट एंड ड्राई Biomes जो होते हैं, डेजर्ट Biomes जो होते हैं, उन्हें हम एरिड डेजर्ट्स भी कहते हैं, उन्हें शुष्क मरुस्थल भी कहा जाता है। और यहाँ पर वर्ष भर जो होता है तापमान अत्यधिक बना रहता है और पूरा साल शुष्क रहता है, आर्द्रता बहुत कम रहती है। और इसके जो एरिड, ऐसे एरिड डेजर्ट्स के जो उदाहरण हैं उनमें सबसे बढ़िया उदाहरण है सहारा डेजर्ट का, या जो अफ्रीका में पाया जाता है, या इसके अलावा हम मोजेव डेजर्ट की बात कर सकते हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, साउथ वेस्ट यूनाइटेड स्टेट के अंदर हमें देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं सेमी एरिड डेजर्ट की। सेमी एरिड डेजर्ट जो होते हैं वो हॉट डेजर्ट से थोड़े से ठंडे होते हैं और ये उनसे थोड़े कम ड्राई पाए जाते हैं। The long dry summer in semi arid deserts are followed by winters with some rain, some rains. इनके अंदर क्या होता है कि जो लंबे गर्मी के दिन जो होते हैं, वार्म डेज जो होते हैं, वो वर्ष में अधिकतर समय लेते हैं, लेकिन कुछ समय के लिए विंटर्स भी आते हैं, सर्दियां भी आती हैं जिनमें बरसात होती है। सेमी डेजर्ट का आ, सबसे अच्छा जो उदाहरण है वो नॉर्थ अमेरिका, ग्रीनलैंड, यूरोप और एशिया में हमें मिलता है, यहाँ पर हमें दिखाई देते हैं। Coastal deserts are a bit more humid than other types of desert. Coastal जो डेजर्ट्स होते हैं उनमें यूजली फोग बना रहता है, यानी वैसे वो कंडेंस हो जाता है, तो वो पूरे साल भर ही आप ये समझें कि हैवी फोग जो है वो बना रहता है और रेनफॉल वहाँ पर नहीं हो पाता, वहाँ पर जो हम कह सकते हैं वर्षण नहीं होता। तो इसका उदाहरण जो है वो हम कह सकते हैं Atacama desert of Chile, Chile का एटाकामा डेजर्ट जो कि साउथ अमेरिका के अंदर पाया जाता है, वो ऐसे ही कोस्टल डेजर्ट का, समुद्र के किनारों मिलने वाले मरुस्थलों का उदाहरण होता है। Cold deserts are still dry but have extremely low temperatures in comparison to the other types of desert. जो ठंडे जो मरुस्थल होते हैं वो उनमें तापमान अत्यधिक कम होता है, लेकिन वो शुष्क होते हैं क्योंकि उन्हें सीधे तौर पर जल नहीं मिलता। यह जल स्नो के रूप में या आइस के रूप में या ग्लेशियर्स की फॉर्म के अंदर वहाँ पर जमा रहता है, तो वाटर वहाँ पर अवेलेबल नहीं होता, तो ये क्षेत्र भी ड्राई रहते हैं। तो Antarctic is example of the cold desert. Antarctic क्षेत्र जो है वो कोल्ड डेजर्ट का उदाहरण होता है। तो ये चार प्रकार के जो डेजर्ट Biomes हैं वहाँ पर कैसे क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं और उनके क्या उदाहरण हैं वो हमने यहाँ पर देखे। इन डेजर्ट्स में रहने वाले जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, चाहे वो प्लांट्स हों चाहे एनिमल्स हों, वो खुद को इन परिस्थितियों के लिए अनुकूलित रखते हैं, वैसा ही खुद को बना करके रखते हैं। Thank you so much.